Hi everyone, welcome back to Dream UK. आज की वीडियो में मैं आपको एक हाईली सोफिस्टिकेटेड स्कैम के बारे में बताऊंगा जो यहाँ पे बहुत लोगों के साथ हो रहा है। और इस वीडियो का पर्पस है कि मैं आपको पहले अवेयर करूं कि इतना हाईली सोफिस्टिकेटेड स्कैम कैसे हो रहा है और आप उससे कैसे बच सकते हैं। ठीक है, सो देखो, जब आप यूके में आते हो, यहाँ पे पार्ट टाइम काम करते हो या फिर बाद में जॉब करते हो, तो यहाँ पे जो भी आपकी टैक्स कैलकुलेशन होती है वो बहुत ज़्यादा क्लियर होती है और आपको नेशनल इंश्योरेंस नंबर चाहिए होता है कहीं पे भी काम करने से पहले, ताकि आपकी शुरुआत से जो भी टैक्स की कैलकुलेशन है वो गवर्नमेंट के रिकॉर्ड में रहें। ठीक है, और ये जो डिपार्टमेंट होता है जो ये टैक्स और रेवेन्यू और इनकम को देखता है लोगों की, उसका नाम होता है HMRC। तो वही ये सारा आ, काम देखते हैं कैलकुलेशंस का। अब देखो हो क्या रहा है कि मेरे को एक ईमेल मिली थी मेरे ही चैनल के व्यूअर की, जिन्होंने पूरा डिस्क्राइब करके बताया इस इवेंट के बारे में, और मेरे साथ भी ऐसा हुआ था। तो मैं आपको बताता हूँ कि स्कैम में होता क्या है। आपको ना एक फ़ोन आता है एक रैंडम नंबर से, और उस पर एक ऑटोमेटेड मैसेज आता है कि आपको एक HMRC ने लेटर भेजा था, लेकिन वो HMRC के पास रिटर्न हो गया है और अब आपके ऊपर क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स हो सकती हैं। To know more about this you need to press one. ये एक ऑटोमेटेड मैसेज है इंग्लिश में, तो आपको लगेगा कि ऑटोमेटेड है तो हाँ कुछ गवर्नमेंट से रिलेटेड हो सकता है, नहीं तो लोग जनरली सीधा कॉल करते हैं। फिर आपने वन प्रेस किया, अब यहीं से ही सारी कहानी स्टार्ट हो जाती है। सबसे पहले तो ऐसी कोई कॉल आए काट दो, उसका आपको कुछ नहीं करना। बट होता क्या अगर आप वन प्रेस कर दो, कोई बंदा आपका फ़ोन उठाएगा, बिल्कुल ब्रिटिश एक्सेंट में वो बोलेगा कि आपने यहाँ पे कॉल क्यों करा, तो आप बताओगे कि ऐसे आपके पास कॉल आई, उसमें बताया गया कि आपका कुछ लेटर था HMRC का जो वापस चला गया। तो वो आप पूछेंगे आपका नाम क्या है, आप नाम बताओगे। और जो मेरा व्यूअर था उसको उन्होंने बोला कि आपका 1400 पाउंड्स का पेंडिंग टैक्स है जो कि आपका अनपेड है। अब यहाँ पे ऐसा होता है कि आपका ओवरपेड टैक्स भी हो सकता है, अंडरपेड भी हो सकता है। ओवरपेड होता तो मिल जाता है, अंडरपेड होता है तो आपको पे करना होता है टैक्स ईयर की कैलकुलेशन के बाद। ठीक है, तो ये होता है। तो उसने लड़की ने बिल्कुल ब्रिटिश एक्सेंट में बोला कि आपका इतना टैक्स पेंडिंग है और ये क्रिमिनल ऑफेंस है, और अब दो तरीके हैं इसको सॉल्व करने के। पहला है आप अपना लॉयर हायर करो और उसके बाद इस पूरे केस को सॉर्ट करने की कोशिश करो, या फिर आप ये अमाउंट हम आपको डिटेल्स देते हैं अपने बैंक अकाउंट की, उसमें ट्रांसफ़र कर दो ताकि हम ये केस क्लोज़ कर दें। तो ऑब्वियसली जो बंदा था उसे लगा कि भाई इतना बड़ा अमाउंट है, ऐसे ही फ़ोन पे किसी को थोड़ा ना दे सकते हैं। तो उसने मना करा कि मैं ये पे नहीं करूँगा। तो उसने उसको थोड़ा फोर्स करना स्टार्ट करा कि इससे आपके यूके में ग्रेजुएट वीज़ा पे इम्पैक्ट आ सकता है, आपके स्टेटस पे इम्पैक्ट आ सकता है, इससे आपको कोर्ट में जाना पड़ सकता है पूरा केस लेके और वो बहुत लंबा प्रोसीजर हो जाएगा, तो उससे बचने के लिए करो। तो उसने कहा कि नहीं मैं ये नहीं करूँगा। तो वो कहती कि आपके बैंक में कितने पैसे हैं। तो इवन दो उसको थोड़ा सस्पेशन भी हो रहा था बट उसको डर भी लग रहा था क्योंकि ऐसी कॉल अगर आपको रैंडमली आती है तो डर तो लगता ही है। तो उसने सोचा कि चलो बैंक बैलेंस बता देता हूँ, एक कॉन्फिडेंशियल इन्फॉर्मेशन नहीं है। तो बच्चा स्टूडेंट था, वो अभी रिसेंटली पढ़ाई कंप्लीट करी थी, नई अकोमोडेशन में मूव हुआ था, तो 800-900 पाउंड होंगे। तो उसने बोला मेरे बैंक अकाउंट में 800 पाउंड हैं अभी। तो उन्होंने बोला कि हम एक तरीका निकालते हैं कि हम आपका ये अमाउंट रिड्यूस कर देते हैं और ये अमाउंट जो होगा ये रिफंडेबल होगा by the Supreme Court of the UK, ठीक है। तो अगर आप ये रिड्यूस्ड अमाउंट हमें आप अभी दोगे तो आपका केस क्लोज हो जाएगा और बाद में आप इसका रिफंड ले सकते हो सुप्रीम कोर्ट ऑफ यूके से। तो फिर वो कहती कि आप एक बार गूगल पे Supreme Court of UK search करो, number of Supreme Court UK search करो गूगल पे। तो उसने गूगल पे सर्च करा तो एक नंबर आ गया वहाँ पे कि ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ यूके का नंबर है, ठीक है। अब उसे क्या होता है कि उसी वक्त जैसे उसने सर्च करा सुप्रीम कोर्ट ऑफ यूके का नंबर गूगल पे, उसी वक्त उसी नंबर से उसको कॉल आती है। तो वो कहता है कि मुझे इस नंबर से कॉल आ रही है। तो वो लड़की कहती है कि अभी ये कॉल हैंग अप कर दो और वो कॉल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उसे उठा लो, ठीक है। तो वो बंदा उठाता है। अब वहाँ पे एक मेल बंदा होता है जो अगेन पूरे ब्रिटिश एक्सेंट में बात कर रहा है, तो आपको ऐसा लगेगा ही नहीं कि कोई अनपढ़ इंसान है या फिर कोई स्कैमर है जो इंडिया में बैठा है। आ, मतलब ऐसे ही लगेगा कि जनरली विद इन यूके आपको किसी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट से कॉल करी जा रही है। तो वो बंदा उससे बोलता है कि आपका वार्निंग नंबर और आपका अरेस्ट नंबर क्या है। तो भाई उसके कान खड़े हो गए लड़के के कि ये मेरा अरेस्ट नंबर कैसे पूछ रहे हैं, मेरे पास तो ऐसा कोई नंबर नहीं है। बट अगर आपसे कोई बोले कि आपका अरेस्ट नंबर क्या है एक फ़ोन कॉल पे, तो आपको भी लगेगा कि ये सिचुएशन और सीरियस होती जा रही है, ठीक है। तो उसने बोला कि मेरे को वार्निंग नंबर प्रीवियस कॉल पे बताया था, बट ऐसा कोई अरेस्ट वारंट नंबर मुझे नहीं बताया है। अब इसके बाद क्या होता है, वो उसे बोलते हैं कि आपका जो रिड्यूस्ड अमाउंट है वो है 701 पाउंड्स, आप ये अभी पे कर सकते हो। अगर आप ये पे नहीं करोगे तो आपको क्या कहते हैं कोर्ट में जाना पड़ेगा, मिनिस्ट्री ऑफ जस्टिस जाना पड़ेगा अपनी सारी प्रोसीडिंग्स के लिए, और ये क्रिमिनल ऑफेंस हो जाएगा। सो ईदर यू पे 701 पाउंड्स या फिर आप ये सब फेस करो। और फिर वो बंदा कहता है कि आप एक बार मिनिस्ट्री ऑफ जस्टिस यूके का नंबर सर्च करो गूगल पे। फिर वो गूगल पे सर्च करता है और वो जैसी सर्च करता है मिनिस्ट्री ऑफ जस्टिस का वो जो नंबर होता है सेम नंबर से उसे कॉल आती है और मिस्ड कॉल आती है।
तो फिर वो और अर्जेंसी क्रिएट करने की कोशिश करता है कि आ, क्या कहते हैं, आप इस अमाउंट को जल्दी पे करो ताकि हम ये आपका क्लोज कर सकें केस, और ऐसे ऐसे करके चीज़ें आगे बढ़ती हैं। तो वो भी बंदा डर जाता है और फिर वो बंदा उससे पूछता है कि आपकी बैंक अकाउंट डिटेल्स क्या हैं, आपका बैंक अकाउंट कहाँ पर है, उसमें कितने पैसे हैं, खुद की मतलब ऐसी कोई कॉन्फिडेंशियल इन्फॉर्मेशन नहीं पूछता, बट खुद की डिटेल्स बताता है कि यहाँ पे ऐसे जाके आप पे कर सकते हो। और इतने में ही क्या होता है कि वो लड़का डरा भी होता है, लेकिन फिर वो गूगल पे सर्च करता है HMRC scams, और वहाँ पे इतनी सारी वेबसाइट आती हैं जहाँ पे सेम सिनेरियो दिखाया होता है कि ऐसे ही कॉल आती है, वन पे प्रेस करना होता है, फिर वो कहते हैं कि आपका इतना पेंडिंग अमाउंट है, सुप्रीम कोर्ट जो है वहाँ से कॉल आती है, फिर मिनिस्ट्री ऑफ जस्टिस से मिस्ड कॉल आती है। मुझे नहीं पता कि ये सब ये कैसे कर रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट का नंबर सर्च करो, फिर उसी सेम नंबर से आपको कॉल आ जाती है, फिर मिनिस्ट्री ऑफ जस्टिस के नंबर से मिस्ड कॉल आ जाती है। बट ये सब कुछ बहुत ज़्यादा आपको डरा देता है, ठीक है, और आपको लगता है कि बीइंग एन इमिग्रेंट कोर्ट और उस सब में जाने से काफ़ी ज़्यादा बेटर है कि पैसे देके चीज़ सॉल्व हो जाए, बिकॉज अगर आपके रिकॉर्ड में कोई क्रिमिनल ऑफेंस आ जाता है तो बाद में कहीं और का वीज़ा लेने में दिक्कत आ सकती है, पीआर लेने में दिक्कत आ सकती है यहाँ पे। सो बहुत ज़्यादा डर होता है लोगों के मन में कि ये चीज़ बढ़ ना जाए। तो उस बंदे ने सर्च करा और फिर उसने स्ट्रेट अवे हैंग अप कर दिया, ठीक है। अब अगर आपके पास भी ऐसी कॉल आए, आप भी हैंग अप कर दो, क्योंकि कुछ टाइम पहले मेरे को भी एक कॉल आई थी रैंडम नंबर से। मैंने कहा ये किसका नंबर है, मैंने फ़ोन उठाया तो ऐसे ऑटोमेटेड मैसेज आया। अब मेरे को तो ये ईमेल मिली थी एक व्यूअर की, तो मैंने पूरा इंसिडेंट समझा था, बट अगर मैंने वो नहीं करा होता तो मैं भी आ, क्या कहते हैं वन प्रेस करता और फिर देखता कि क्या है क्या नहीं है, मैं भी मेरा दिमाग ख़राब हो जाता मेरा क्या हो रहा है ये सब। तो अब देखो सिंपल सी मैं आपको इस चीज़ से बचने के तरीके बताता हूँ। इस कॉल को तो आपको कट कर देना है क्योंकि HMRC कभी कॉल नहीं करता, ठीक है। बट ऐसी सिचुएशन हो सकती है जिसमें आपने कम टैक्स पे कराओ, जिसमें आपको टैक्स पे करना पड़ेगा, और ज़्यादा टैक्स पे कराओ उसमें आपको चेक मिलता है। अब इसके लिए आप क्या कर सकते हो, तो देखो HMRC की एक वेबसाइट होती है जहाँ पे आप अपना अकाउंट क्रिएट कर सकते हो। मैंने भी वहाँ पे अकाउंट क्रिएट करा हुआ और वहाँ पे उस ऑफिशियल वेबसाइट पे लिखा आ जाता है कि आपको कोई लेटर मिला है कि नहीं ओवर पेड टैक्स का या अंडर पेड टैक्स का, ठीक है, क्योंकि HMRC notifications भेजता है, दैट्स नॉट फॉल्स. तो देखो ये मेरा HMRC का अकाउंट है, ठीक है, यहाँ पे पर्सनल टैक्स अकाउंट लिखा हुआ है और यहाँ पे आप देखोगे ये 6 अप्रैल 2022 से 5 अप्रैल 2023 HMRC sent you a cheque of 979 pounds on July fifth twenty twenty three. So मेरे को एक बार आ, मेरा टैक्स ओवर पे हो गया था, तो मेरे को 979 पाउंड्स का रिफ़ंड मिला था HMRC से, ठीक है। और ये जो रिफ़ंड था बाद में मेरे को चेक मिला था जिसको मैंने बैंक में लगाया था, मेरे अकाउंट में पैसे आ गए थे। बहुत मज़े आए थे यार, मतलब <laughs> मेरे को, मैं तो कंसिडर भी नहीं कर रहा था ये अमाउंट, बट इतना अमाउंट मेरे बैंक अकाउंट में आ गया तो काफ़ी सही रहा। मुझे नहीं पता मेरी कंपनी ने क्या टैक्स कैलकुलेशन करी थी, बट जो भी थी वो मे बी एक्यूरेट नहीं थी, तो ज़्यादा टैक्स काट लिया होगा। लेकिन इसी तरह से आपको यहाँ पे दिख सकता है कि आपने ओवर पे करा है या अंडर पे करा है। तो अगर कभी आपको ऐसी कॉल आए और आपको जिज्ञासा हो जानने की कि आपका एक्चुअली में टैक्स कम था या ज़्यादा था, तो आप यहाँ पे अकाउंट बना के रजिस्टर करके HMRC अकाउंट आप गूगल पे सर्च करो, वहाँ पे पूरा प्रोसेस आ जाएगा। आपको आई थिंक अपने BRP से भी लिंक करना पड़ता है ये, तो थोड़ा लगता है टाइम, पंद्रह बीस मिनट लग जाएंगे आपको शायद पूरा रजिस्ट्रेशन प्रोसेस में, लेकिन ये होना बहुत ज़रूरी है ताकि आपको आपका पता चलता रहे कि अगर आपने टैक्स नहीं पे करा तो आप कर दो, क्योंकि नहीं पे करा टैक्स तो वो तो एक ऑफेंस माना जा सकता है, बट किसी की कॉल पे विश्वास मत करना। तो यही पॉइंट था इस वीडियो का। ऐसे स्कैम्स में नहीं फंसना है आपको। ऐसी कॉल्स आती हैं तो लगता है कि सही हो सकता है, कोई ब्रिटिश बंदा बोल रहा है तो सच ही होगा, बट अगर आप नए हो, don't get stuck into these kind of scams. And that was the purpose of the video. I hope you learn something new and I hope you more aware now. All the best, take care, bye.